बजना दे विष्णा गुपाला जैश्नी रादे विष्णा गुपाला जैश्री रादेव प्यारा भक्त कौन होता है जो भगवान की आत्मा बन जाता है भगवान ने गीता में सात्मे ध्याय में चार प्रकार के भक्त बताएं है सोला सरविश्लोक में चतुरुबिधा भजनते माम जना सुकृतनोर जुना आर्तो जिग्यासुर अर्था थी ज्याणी चभरतर शभड़ आर्त जिग्यासुर अर्था थी ज्याणी उनमें ते शाम ज्याणी नेक्तियोक्त एक भग ते रे विशिश्यते जो ज्ञानी भक्त है वो सबसे स्रेष्ट है प्रियो ही ज्ञानी नो त्यर्थम अहम सचा ममप्रिया उसका मुझसे प्यार होता है वो मेरा उससे होता है बस ज्ञानी भक्त रग्रा भगवान के लावार कहीं प्रेम नहीं होता ना अपना शरीर ना अपना सुख न संसार कहीं उसका प्यार न परिवार न धन न संपत्ति उसको ज्ञानी भक्त कहा गया तेशाम ज्ञानी नित्युक्त एक भक्तिर विशिश्यते प्रियोहिग्यानिनोत्यर्थम अहम सचमामप्रिया हम जैसे लोगों का शरीर में प्रेम है इंद्रियों में भोजन में, धन में, इस्त्री में, भोग में लेकिन ज्ञानी भक्त वही है जिसका कहीं प्रेम नहीं है एक मात्र भगवार में प्रेम है भगवान ही उसके माँ है भगवान ही पिता है भगवान ही बंधू है ऐसे भक्त का विब्रण कपिल भगवान ने कहा है तीसरे सकंद के पचीश्वे ध्याय में आखिर में नकर्ष्चित मतपराः शांत रूपे नंक्षंती नोमे निमिशो लेधी हेते हैं ऐसे भक्त को काल नहीं खा सकता और उसका बिनाश भी नहीं होता कैसा है वो ये शाम हम प्रियात्मा सुतश्च सखा गुरु सुहर्दो दैव मिष्टम जिनका सब कुछ मैं ही हूँ प्यारा मैं हूँ, आत्मा मैं हूँ, बेटा मैं हूँ, सखा मैं हूँ, गुरु मैं हूँ, सुहिद मैं हूँ उसको ज्यानी भक्त कहा गया है यानि अनन्य प्रेमी भक्त को ग्यारी भक्त कहा गया क्रिपा करो, क्रिपा करो, रानी क्रिपा करो हूँ यानि यान हूँ यानि